हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संपत कुमार। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे कब कोई व्यक्ति को जान से मारना अपराध नहीं है। इसका कुछ कंडीशन है, वो कंडीशन के बारे में मैं आपको बताऊंगा। मान लेते हैं कि कोई बच्चा है, उसको कुछ व्यक्ति के द्वारा अपहरण किया जा रहा है, तो ऐसे परिस्थिति में उस बच्चे का जो भी गार्जियन है, जो भी अभिभावक है, वो अपना बच्चा को बचाने के लिए जो भी अपराधी है जो अपहरण करने का प्रयास कर रहा है उसको जान से भी मार सकता है। तो यहाँ पर ये अपराध के कैटेगरी में नहीं आएगा, क्योंकि वो अपना बच्चा को बचाने के लिए उस अपराधी पर अटैक किया है। हालांकि अपहरण करने पर आईपीसी का सेक्शन 363 यानी 363 जो है लागू होता है। इस सेक्शन में 7 साल तक का सजा और साथ ही साथ जुर्माना या फिर दोनों एक साथ हो सकता है। इस अपराध को संज्ञेय अपराध के श्रेणी में रखा गया है, यानी कि जो अपहरण का अपराध है ये गंभीर प्रवृत्ति का अपराध है। इसमें मुकदमा दर्ज होते ही पुलिस जो है आरोपी को गिरफ्तार करके जेल भेज देती है और ये जमानती अपराध है, इसमें जमानत लिया जा सकता है। तो पहला कंडीशन आप देख लिए कि अपहरण है। नेक्स्ट है हत्या। यदि कोई व्यक्ति किसी को हत्या करने के मंशा से उसके ऊपर अटैक कर रहा है तो वो व्यक्ति अपना Self Defense में उस व्यक्ति को, सामने वाला को मार सकता है जान से, तो ये अपराध के श्रेणी में नहीं आएगा। तो ये Self Defense के श्रेणी में आ जाएगा, यानी कि खुद का रक्षा करने के लिए जो है सामने वाले के ऊपर अटैक किया गया और उसको और उसका जान ले लिया गया। Self Defense के बारे में आईपीसी का सेक्शन 96 से लेके 106 तक बताया गया है। हालांकि Self Defense क्या है और ये सभी सेक्शन के बारे में मैं पहले ही एक वीडियो बना के अपलोड कर दिया है, आप मेरा प्रीवियस वाला वीडियो जाके देख सकते हैं। आपको बता दें कि सभी व्यक्ति को खुद का और अपना प्रॉपर्टी का रक्षा करने का अधिकार है। इसलिए यदि कोई व्यक्ति किसी का संपत्ति को लूटने के मंशा से उस पर अटैक कर रहा है या फिर कोई दूसरे व्यक्ति का या फिर आप ही का कोई व्यक्ति कोई संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहा है या फिर लूटने का प्रयास कर रहा है, तो ऐसे भी परिस्थिति में जो लुटेरा है उसके ऊपर हमला किया जा सकता है। यदि यहाँ पे अपराधी का जान भी ले लिया जाए तो ये अपराध का श्रेणी में नहीं आएगा, क्योंकि सभी व्यक्ति को खुद का और अपना प्रॉपर्टी का रक्षा करने का अधिकार है। नेक्स्ट है रेप। यदि कोई व्यक्ति किसी लड़की का रेप करने का प्रयास करता है तो ऐसे परिस्थिति में उस लड़की का ये अधिकार है कि जो भी रेपिस्ट है उसका वो जान ले ले, तो यहाँ पर ये अपराध का श्रेणी में नहीं आएगा। नेक्स्ट है एसिड अटैक। यदि कोई व्यक्ति किसी के शरीर पे एसिड फेंकने का प्रयास करता है तो ऐसे परिस्थिति में जिसके ऊपर एसिड फेंका जा रहा है उसको ये अधिकार है कि जो व्यक्ति एसिड फेंकने वाला है उसका वो जान ले ले और खुद को रक्षा कर सके। उसका जान लेके यदि खुद को रक्षा किया जा सकता है तो उसका जान लिया जा सकता है सामने वाला का, तो यहाँ पर ये अपराध का श्रेणी में नहीं आएगा। तो अब आप जान गए होंगे कि कब किसी का जान लेना अपराध का श्रेणी में नहीं आएगा।